नमस्ते डियर Viewers, तो आज के इस वीडियो का हमारा जो टॉपिक है वो है properties of Boolean algebra. Boolean algebra के कुछ प्रॉपर्टीज़ को हमने यहाँ पर मेंशन किया है जो हम आज देखने वाले हैं, ठीक है, क्योंकि आगे जो भी सिंप्लीफिकेशन हम करेंगे न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स का उसमें ये यूज़ होगा, ठीक है। तो कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी है सबसे पहला। इसमें क्या है कि a plus B is equal to B plus A. अगर ठीक है कहीं पर भी ए प्लस बी हमारे पास है तो उसे हम बी प्लस ए में भी लिख सकते हैं, ठीक है। मतलब मान लीजिए आपके पास कहीं पर बी प्लस सी गिवन है तो आप इसे सी प्लस बी भी लिख सकते हैं, ठीक है। बिल्कुल सेम तरीके से जो ये जो प्रॉपर्टी है जो एडिशन में है वो मल्टीप्लिकेशन में भी काम करता है। मतलब ए डॉट बी जो है ये इक्वल होगा बी डॉट ए से। अगर आपके पास कहीं बी डॉट सी है तो आप उसे सी डॉट बी भी लिखेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, दोनों इक्वल ही होगा, ठीक है। फिर दूसरा जो प्रॉपर्टी है वो है एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। एसोसिएटिव प्रॉपर्टी जो है ओवर मल्टीप्लिकेशन भी होता है और ओवर एडिशन भी होता है। सबसे पहला एडिशन वाला देखिए, A plus bracket B plus C is equal to A plus B bracket plus C, ठीक है। देखिए यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ए प्लस और बी प्लस सी को एक साथ लिया गया, लेकिन यहाँ पर जब हम लोग ए और बी को एक साथ ले आ रहे हैं और सी को बाहर कर दे रहे हैं तब भी जो वैल्यू है वो सेम रह रहा है, ठीक है। और यही चीज़ मल्टीप्लिकेशन पर भी अप्लाई होता है। A dot bracket B dot C is equal to A dot B bracket dot C, ठीक है। यहाँ पर बी और सी एक साथ थे लेकिन इसमें ए और बी एक साथ आ रहे हैं, फिर भी जो हमारा रिजल्ट है उस पर कोई भी अफेक्ट नहीं पड़ रहा है। बिल्कुल उसी तरीके से डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी भी होता है। डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी भी जो एडिशन होता है उसे हम ओवर मल्टीप्लिकेशन डिस्ट्रीब्यूट करते हैं और जो मल्टीप्लिकेशन होता है उसे ओवर एडिशन डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। जैसे कि A plus B into C है, ठीक है। यहाँ पर ये जो एडिशन है इसे हमने ओवर मल्टीप्लिकेशन डिस्ट्रीब्यूट किया है। देखिए A plus B into A plus C. बिल्कुल उसी तरीके से यहाँ पर ये जो सेकेंड वाला है ये मल्टीप्लिकेशन में है, बट हमने इसे क्या किया है, ओवर एडिशन डिस्ट्रीब्यूट किया है। A dot B plus C is equal to A dot B plus A dot C.